अस्सलामुअलैकुम टू ऑल ऑफ यू। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं The Loaded Dog. इसमें जो कैरेक्टर्स हैं उनका हम CHARACTER SKETCH देखेंगे और थीम डिस्कस करेंगे। इस स्टोरी की जो समरी है और Setting है वो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ अपनी चैनल पे। अगर आपने उसे अभी तक विजिट नहीं किया है तो first of all check it out. तो बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। First of all CHARACTER SKETCH of Jim. Jim Bentley is one of the three friends who are gold miners and who owns Tommy. Jim Bentley जो है ये उन तीन दोस्तों में से एक दोस्त हैं जो कि सोना निकालने का काम करते हैं और जिनके पास एक पेट डॉग है जिसका नाम टॉमी है। Jim is serious with his life compare to his other friends. जो जिम है वो अपनी लाइफ के साथ सीरियस है, वो अपनी लाइफ को ईजी नहीं लेता, हल्के में बिल्कुल भी नहीं लेता। वाइल uh, अगर उस बात करें जो उसके uh, दो फ्रेंड्स हैं डेव और ANDY, वो अपनी लाइफ को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लेते, मजाक में ले लेते हैं। He does not like the idea of Dave of blowing the creek to catch fishes. इसे ये आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। डेव का जो आइडिया है कि बारूद के ज़रिए से हम स्टोनी क्रीक, मतलब जहाँ पे ये मछलियाँ पकड़ते थे और सोना निकालते थे, हम इस जगह को उड़ा दे एक बारूद से, इसे आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। He is disinterested but he does not stop his friends from executing their idea. ये बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं रखता कि बारूद के ज़रिए से हम मछलियाँ पकड़ें, बट ये अपने दोस्तों को नहीं रोकता इस चीज़ से, उनका जो प्लान है इससे बिल्कुल भी नहीं रोकता। Jim creates ultimate comedy by climbing a weak tree and lastly falls into a digger's hole. Jim जो है वो स्टोरी में मज़ा क्रिएट करता है, ठीक है। तो स्टोरी में हमें मज़ा आता है जिम की वजह से, क्योंकि जब वो एक कमज़ोर दरख्त के ऊपर चढ़ जाता है और फिर जो टॉमी है वो हमने स्टोरी में भी देखा, टॉमी जो है वो कार्ट्रिज को, वो जो बारूद है उसके मुंह में जो होता है तो वो इसे इसी दरख्त के नीचे रख देता है। फिर जिम ऊपर चढ़ जाता है और ये जो ट्री है ये टूट जाता है और जिम नीचे गिरता है और जो जिम है वो लास्टली एक गड्ढे में गिर जाता है। Jim remains in the hole till climax and Dave pulls him out then. Jim जो है वो स्टोरी की जो एंडिंग है तब तक वो इसी होल में, ये जो मतलब गड्ढा है तो इसी में रहता है और फिर लास्ट में जो डेव है वो ही इसे बाहर निकालता है इस गड्ढे से। इसके बाद देखते हैं CHARACTER SKETCH of Andy.
Andy is one of the friends who are gold miners and who owns Tommy. Andy जो हैं ये भी एक दोस्त है इन तीन दोस्तों में से जो कि गोल्ड निकालने का काम करते हैं, सोना निकालने का काम करते हैं कान से, एंड जिनके पास एक पेट डॉग है Tommy. He is the mastermind behind the mischief in the chapter. तो जो भी फसाद उठता है इस कहानी में तो उसके पीछे जिस बंदे का हाथ होता है तो वो यही एंडी होता है, क्योंकि डेव जो है वो बस एक आइडिया देता है, लेकिन जो एंडी है वो इस आइडिया को एग्जीक्यूट करता है, वो इसे अंजाम तक पहुंचाता है। And Andy executes all the plans which Dave suggests. जो एंडी हैं वो डेव के जो भी प्लान होते हैं तो उनको यही अंजाम तक पहुंचाता है। Andy makes cartridges to blast the creek in order to catch more fishes. जो एंडी है वो बारूद बनाता है ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा मछलियाँ पकड़ सके। He is very focused on his task and tries everything to make cartridge better. तो ये बड़े ध्यान लगा के काम करता है और बस लगा रहता है ये अपने काम में, जो ये बारूद है इसको ज़्यादा से ज़्यादा बेटर बनाने में, क्योंकि हमने स्टोरी में भी देखा ये कैनवस का यूज़ करता है, ये विपकॉट का यूज़ करता है ताकि जो बारूद है वो वाटरप्रूफ रहे, उसमें पानी ना चला जाए और वो सही से फटे। He is fat so he can not run like Dave and Jim. तो उसका पेट भी बाहर निकल आया है जिसकी वजह से ये ज़्यादा तेज़ नहीं दौड़ सकता। जो डेव हैं और जो जिम है वो तेज़ भागते हैं, बट जो एंडी है वो तेज़ नहीं भाग सकता। Andy is easily spared by Tommy compare to the other two. जो एंडी है क्योंकि ये ज़्यादा तेज़ नहीं भागता तो जो टॉमी है वो इसके पीछे ज़्यादा भागता भी नहीं है। तो डॉग्स जनरली मतलब उन्हीं के पीछे भागते हैं जो कि ज़्यादा दौड़ते हैं, जो कि ज़्यादा तेज़ दौड़ते हैं। जो रुकते हैं, जो जल्दी ही रुक जाते हैं तो उनके पीछे वो ज़्यादा नहीं भागते। Andy's hard work lead to an excellent success as the cartridge had blasted very well. Andy जो है इसने जो भी ये काम किया होता है, जो भी ये हार्ड वर्क की होती है तो uh, इसे कामयाबी मिलती है, क्योंकि इसका काम बस ये होता है कि जो बारूद है कि ये अच्छे से बारूद बनाए और वो अच्छे से फटना चाहिए, वो फटता है अच्छे से। अब ये बात अलग है कि जिस जगह पे उसे फटना था वो वहाँ पे नहीं फटता, किसी और ही जगह पे फटता है, लेकिन इसने जो हार्डवर्क करी थी तो इसे सक्सेस मिल गई अपने काम में। CHARACTER SKETCH OF DAVE. अब डेव का CHARACTER SKETCH देख लेते हैं। Dave Regan is one of the three friends who are gold miners. तो डेव रेगन जो है ये भी एक दोस्त है उन तीन दोस्तों में से जो कि गोल्ड माइनिंग का काम करते हैं, जो कि सोना निकालने का काम करते हैं। Dave does not take the life seriously. Dave जो है वो अपनी लाइफ को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लेता, क्योंकि वो हमने देखा कि जो आइडिया है स्टोनी क्रीक को एक्सप्लोड करने का फिशेस पकड़ने के लिए, तो वो इसी का होता है। This can be known from his dangerous idea of blowing creek to catch fishes. तो ये तो हमें पता ही है कि इसने यही एक आइडिया दिया था कि हम स्टोनी क्रीक को ही उड़ा दें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा फिशेस पकड़ें कार्ट्रिज की वजह से, तो बारूद की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा हम फिशेस पकड़ें। Dave was pricked by spikes of catfish. Due to the pain, he could not sleep for two nights. So he came up with the idea. Dave जो है, एक फ़िश होती है कैटफिश, तो उसके कांटे होते हैं, तो वही कांटे इसे चुभते हैं, डेव को वही कांटे चुभते हैं, जिसकी वजह से मतलब इसे पेन होती है और पेन की वजह से ये दो रातों तक सो नहीं पाता। तो जब ये दो रातों तक सो ही नहीं पाता तो तब इसे ये आइडिया आता है कि क्यों ना हम कोई ऐसा आ, मतलब ऐसी ट्रिक यूज़ करें या ऐसी कोई चीज़ इस्तेमाल करें जिसकी वजह से हमें ख़तरा ना हो, मतलब मछलियाँ भी मर जाए और हमें भी ख़तरा ना हो। Most of the time, it's Dave who comes up uh, with these ideas and Andy, his friend, executes it. तो मोस्ट टाइम पे क्या होता है, ज़्यादातर uh, समय पे क्या होता है कि जो डेव है uh, वही ऐसे प्लान्स और ऐसे आइडियाज़ के साथ आता है, मतलब ऐसे आइडिया देता है, और जो ANDY है वो इसे फिर साथ देता है, वो सारे जो इसके आइडियाज़ होते हैं उनको अंजाम तक पहुंचाता है। Dave is a good runner and he runs well when Tommy is behind him. जो डेव है वो एक आ, वो अच्छा दौड़ता है और आ, जब टॉमी इसके पीछे भागता है तो ये मतलब तेज़ भागता है उस टाइम पे। Dave takes the Tommy to an isolated area near the shanty where explosion takes place and takes the scolding of everyone silently. Dave ही ऐसा बंदा होता है जो कि टॉमी को एक अलायदा जगह में ले जाता है जहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं होते, तो डेव ही ये काम करता है। तो वो इसे एक शैंटी एक हट शैंटी एक हट होती है तो उसके पास ले जाता है जहाँ पे जो एक्सप्लोजन है वो होता है, जो बारूद है वहीं पे फटता है, और ये इसे इसलिए इस जगह पे ले जाता है ताकि कैजुअलिटी वगैरह ना हो, यहाँ मतलब किसी को नुकसान नहीं होना चाहिए। एंड uh, फिर लास्ट में क्या होता है कि uh, इसे फिर लोग डांटते हैं कि uh, या जो शैंटी में लोग होते हैं वो इसे डांटते हैं कि आप यहाँ पे क्यों आए और इतना आपने यहाँ पे अफरा तफरी मचाई। And also he does not hurt or punish the dog for all the destruction he caused. तो एक और चीज़ भी है इसके बारे में कि ये टॉमी को बिल्कुल भी हर्ट नहीं करता, ये उसे चोट नहीं चोट नहीं पहुंचाता, ना ही ये उसे सज़ा देता है, क्योंकि उसने मतलब इतनी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन, इतनी तबाही मचाई होती है, लेकिन फिर भी लास्ट में ये उसे कुछ भी नहीं करता। एंड जो ये तीनों दोस्त होते हैं ये इक्वली टॉमी को लव करते हैं, इक्वली उससे मोहब्बत करते हैं।
CHARACTER SKETCH OF TOMMY. अब टॉमी का CHARACTER SKETCH देख लेते हैं। Tommy is the pet dog of the three gold miner friends. Tommy जो है ये इन तीनों दोस्तों का पेट डॉग है, पालतू कुत्ता है। और वो तीन दोस्त इसके क्या करते हैं, जो गोल्ड माइनिंग माइनिंग का काम करते हैं। It's a big foolish dog which has an idiotic smile on his face. ये एक बड़ा सा कुत्ता है और बेवकूफ़ कुत्ता है जिसके चेहरे पे हमेशा एक बेवकूफ़ाना स्माइल रहती है। It has the habit of retrieving everything which the three friends threw away. इसे एक आदत है कि जो भी ये तीनों दोस्त अगर कोई भी चीज़ फेंकते हैं तो ये उस चीज़ को वापस इनके पास ही ले जाता है, ठीक है, इनके पास ही वापस ले आता है। It's this habit that lands him and his friends in trouble. तो यही उसका हैबिट होता है कि ये चीज़ें वापस लाता है, जिसकी वजह से इसके जो फ्रेंड्स हैं वो मुसीबत में पड़ जाते हैं और ये खुद भी मुसीबत में पड़ जाता है। He is a young retriever who takes the life of its human mates as a joke. ये एक यंग रिट्रीवर है, या रिट्रीवर एक टाइप का डॉग होता है जो कि ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो ये मतलब यंग होता है, ज़्यादा ये ओल्ड भी नहीं होता है, बूढ़ा डॉग नहीं होता है ये, ये यंग डॉग होता है, जवान होता है ये। Who takes the life of his mates, human mates as a joke. तो जो uh, इसके मालिक, जो इसके तीन मालिक हैं, तो उनकी जो लाइफ है उनको मजाक में ले लेता है ये। Tommy creates panic in the story as it carries a cartridge in its mouth and chases his friends. जो टॉमी है तो ये अफरा तफरी मचाता है स्टोरी में। आ, वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि इसके मुंह में बारूद होता है और फिर वो बारूद लेके हर किसी जो इसके दोस्त होते हैं, जो आ, मतलब इसके ह्यूमन मेट्स होते हैं, जो इसके मालिक होते हैं, तीन मालिक, तो ये उनके पीछे ही भागने लगता है, एक के बाद एक के पीछे भागने लगता है। However, Tommy is loved by all his three owners for good-heartedness and foolishness, and they do not hurt or punish him for creating the trouble. But हम लास्ट में ये भी देखते हैं कि जो टॉमी है, uh, तीनों दोस्त इसे इक्वली लव करते हैं, वो इसे इक्वली लाइक करते हैं, उनको ये अच्छा लगता है, ठीक है। और चूंकि इसका हार्ट मतलब अच्छा है, वो बात अलग है कि ये थोड़ा सा फूलिश डॉग है, तो बेवकूफ़ डॉग है, लेकिन इसका दिल जो है वो साफ़ है। और ये भी देखा हमने कि वो जो तीन दोस्त होते हैं लास्ट में ये इसे बिल्कुल भी हर्ट नहीं करते, ये इसे बिल्कुल भी चोट नहीं पहुंचाते, ना ही इसे सज़ा देते हैं, क्योंकि इसने इतना बड़ा कारनामा किया होता है, लेकिन फिर भी इसे ये जो ओनर्स हैं इसके, ये इसे कुछ भी नहीं करते और बख्श देते हैं इसे।
थीम, इसका जो मेजर थीम है वो क्या है तो वो हम अभी डिस्कस करेंगे। लाइफ इन बुशेस, जो ज़िंदगी थी इन रूरल एरियाज़ में और फॉरेस्ट एरियाज़ में वो कैसी थी, तो वो हम डिस्कस करेंगे, जो इसका मेजर थीम है। Lawson has tried to hide the harsh living conditions of people due to the comic elements, but still the tough life is reflected in the story. Lawson जो है उसने ये कोशिश करी है कि अ, उसने छुपाने की कोशिश करी है जो कि सख्त ज़िंदगी थी ऑस्ट्रेलिया के लोगों की, अ, क्योंकि उसने बहुत सारे कॉमिक एलिमेंट्स ऐड करे हैं स्टोरी में, अ, टॉमी के थ्रू, जो कार्ट्रिज हैं उसके थ्रू, बट स्टिल जो सख्त ज़िंदगी थी ऑस्ट्रेलिया के लोगों की वो इस स्टोरी से ज़ाहिर होती है। Life at mining sites in the forest was not easy. जो ज़िंदगी थी इन फॉरेस्ट एरियाज़ में, जो ये माइनिंग साइट्स थी जहाँ पे ये सोना निकालते थे, तो वो आसान नहीं थी, वो बहुत ही मुश्किल ज़िंदगी थी इन लोगों के लिए। This can be seen through the life of the miners in the story. तो ये चीज़ हमें कहाँ से पता चलती है? जब हम इन तीन जो माइनर्स हैं इनकी जो स्टोरी हमने पढ़ी तो उसकी वजह से हमें ये पता चलता है कि इनकी जो ज़िंदगी थी वो कितनी सख्त थी। These men spend many hours in search of gold, but they do not know its exact location. ये जो लोग हैं, ये जो गोल्ड माइनर्स हैं, ये बहुत ज़्यादा वक्त गुजारते हैं गोल्ड की तलाश में, बट इन्हें एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता कि जो गोल्ड है वो एग्जैक्टली कहाँ पे है, ठीक है। The cartridge which they make are dangerous and blast anywhere. ये जो कार्ट्रिज बनाते हैं, जो ये बारूद बनाते हैं, वो बहुत ही ख़तरनाक होता है और वो कहीं पे भी फट सकता है, लेकिन फिर भी इन्हें ये काम करना पड़ेगा क्योंकि इनके पास और कोई चारा भी नहीं है। तो ये वाहिद इनका एक ज़रिया है जहाँ से इनको पैसा मिलता था, तो जिसकी वजह से इनको ये काम करना पड़ता था। These men live in tent without proper facilities to sleep and cook. ये जो लोग थे, ये जो गोल्ड माइनर्स थे, तो ये टेंट में रहते थे और इनको प्रॉपर फैसिलिटीज़ भी नहीं थी, ना तो खाना पकाने की ना तो सोने की, तो ये टेंट में रहते थे। Fishing is their only means of food and if they do not catch fish they will have to starve for the day. जो फिशिंग है, जो मछलियाँ पकड़ने का काम है, ये वाहिद एक ज़रिया था जिसकी वजह से इनको खाना मिलता था, और अगर इन्हें फिर मछलियाँ नहीं मिलती हैं तो इनको पूरे दिन भूखा रहना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो हो गए इसके थीम। तो इसके साथ ही जो कैरेक्टर लिस्ट है और जो थीम है तो वो हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to press the notification bell. Have a nice day.